क्या अभीर का सज जानने के बाद अभीमन्यू कर पाएगा अक्षरा को उसके बेगे से अलग जी हाँ दोस्तों स्टाव प्लस की नमबर वन सीरियर ये लिश्टा क्या कहलाता है में आगे दिखाया जाएगा कि किस तरह से अब धीरे धीरे अभीर का सज जो है उस सब के सामने आने वाला है जिसके बाद अभीमन्यू जो है अक्षरा को सजह भी देने वाला है जिस बात कडर अक्षरा को इतने दिनों से огगा हुआ था कि dwattس के सामने बहुत जल दी और आजाएगा जिसके अभीमन्यू अक्षरा को अलग करने की कोशिश करेगा तो चलिए बताते हैं इसके बाद सील के आने वाले ट्राक में और क्या के लिटिस्ट टिस्टेंग टर्न्स आने वाले हैं। वेल दोस्तों आज आप सबसे पहले देखेंगे कि किस तरह से बिर्ला हाउस में आरोई के बर्टडे की तैयारियां चल रहे होती हैं। जहां पर मंजरी बहुत खुश है कि उसकी बहु का बर्टडे है तो वहीं पर आरोई भी सर्प्राइज हो जाती है जब वो सब को किचन में एक साथ देखती है क्योंकि सब उसके बर्टडे सेलिबरेशन की तैयारियां कर रहे हैं। तो वहीं आप देखेंगे कि वहीं रुही जो है वो भी अपने ममा पापा की डेट के लिए काफी जादा एक्साइटेड हैं। कुझे बहुत डर लग रहा है हाला कि इस चीज का डर डूर करने के लिए आप देखेंगे अभीनव और अक्ष्रा जो है अपनी पूरी कोशिश करते हैं अभीनव जो है वह तुम समझाओ मेरी तो बात यह मानी नहीं रहा है तभी अक्ष्रा जो है वह अपने बेटे को बह कुझ नहीं होने देंगे फिर आप देखेंगे अभी मन्यु जो है यह सारवी सारी बाते जो हैं वहां पर खड़े होके गेत के बाहर स wonders रहा होता है वह आप यह अभी मन्यु का फोन जो है और हтор पास यह जवाब देता है औह डोक्टर अभी मन्यु ने अपना फोन उठाने से किसी को मना किया है ये सारी बाटे सुनकर मंजीरी तोड़ा सा हैरान हो जयाती है बहीं आरोई की शक्ल बहिंब्हों इस वीडियो बताईएगा तलहा इस वीडियो में टीवी बॉल्लिवट से जुड़ी हुई तुमाप अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेस्बूप पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से यसे भी फॉलो कर लीजिए